लड़का है फिर तुम आ रही हो, क्या हुआ? तुमने कम से कम रखो।
गाइस गोप्रो में प्रॉब्लम हो रहा है,
मोटिवेट कभी मत होना, अभी भी पूरा लाइफ पड़ा हुआ है।
कि जितना भी गाइस काली का मॉडिफिकेशन वगैरह है, मैं कहीं पर रुक के आप लोगों को बताना पड़ेगा।
पे अगर चिल्ला हल्ला हो जाएगा ना, हम लोग का बैंड बज जाएगा।
बारिश आ गया है, कैमरे
शायद रो रो रही है। पे नंबर मम्मी पापा का है, अगर मेरे मोबाइल से फ़ोन कर दो कि मम्मी मैं यहाँ पे हूँ।
बोल रही अपने काम से काम रखो।
अंकल जी और आंटी जी अगर आप लोग देख रहे हो, गड्ढा देखो यहाँ पे, यहाँ पे खड़ी हुई थी।
तो भैया जी सोचे थे फेस ब्लॉगिंग के साथ स्टार्ट करेंगे, लेकिन थोड़ा जल्दी निकलना हो रहा है, इसी वजह से Moto vlog से स्टार्ट कर रहे हैं। और सामने गाइस वेदर देख ही सकते हो, बहुत ही ख़राब वेदर है। सुबह से तो गाइस बारिश ही गिर रहा है, लेकिन अभी जाके थोड़ा रुका है।
तो
सोचा है कि आप लोगों के लिए एक मस्त वाला ब्लॉग शूट करते हैं। एक भाई बहुत ही ज़्यादा कमेंट कर रहे थे, भाई मेरा नाम लेना, भाई लेजेंड गेमिंग वाई टी 1346 आपका नाम ले लिया।
तो
फुल पावर इंट्रो के साथ ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। राम राम जी, welcome है आप लोगों का हमारे एक नए और फ्रेश Moto vlog में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग हमें दुआओं में याद करते होंगे, हम लोग तो भाई करते ही। भाई लोग आशा करता हूँ कि बारिश और ज़्यादा ना हो, लेकिन इस साइड पे आप देख सकते हो पूरा काला होके रखा है। तो भाई आफ्टर ए लॉन्ग टाइम मैं Moto vlog शूट कर रहा हूँ। मतलब लास्ट को मैंने Accoland पे शूट किया था और तभी भी Moto vlog मैंने नहीं किया था। और भाई कल ना इस टाइम पे बहुत ही अच्छा वाला वेदर था और आज भाई बहुत ही ख़राब वेदर है। तो भाई Accoland से आने के बाद मैंने कोई भी व्लॉग शूट नहीं किया और Accoland से आने के बाद ना कुछ कुछ प्रॉब्लम भी दिखाई दिया है हमारे गोप्रो में, वो मैं आगे चल के आप लोगों को बताऊंगा। और बाकी अपने काली पे मॉडिफिकेशन वगैरह जो भी सीन है वो भी मैं आगे जाके आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ पे भाई बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक है, ट्रैफिक तो ज़्यादा नहीं है सामने की तरफ, लेकिन ये गाड़ी वाला मुझे आगे जाने के लिए नहीं दे रहा है। आज के राइड पे गाइस हमको रेवा भी ज्वाइन करने वाली है, तो फटाफट से मीटअप वाले लोकेशन पे पहुंचते हैं। तो गाइस रेवा से मीट हो चुका है और फुल पावर अभी हम लोग जा रहे हैं डेस्टिनेशन की तरफ। बाकी जितना भी गाइस काली का मॉडिफिकेशन वगैरह है, मैं कहीं पर रुक के आप लोगों को बताना पड़ेगा, क्योंकि मुझे थोड़ा कंफ्यूजन वगैरह है, तो मैं आप लोगों से पूछ लूंगा, जैसा आप लोग बताओगे वैसा ही हो जाएगा। भाई जो मैं बता रहा था गाइस गोप्रो में प्रॉब्लम हो रहा है, वैसे तो रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ हो रहा है, बस गोप्रो जब मैं ऑन करता हूँ ना, एक बीप का साउंड होता था टीट टीट करके, वो चीज़ नहीं हो रहा है गाइस। मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश किया, यूट्यूब में वीडियो वगैरह देखा, लेकिन वो चीज़ सही नहीं हो रहा है। मैंने सोचा कि एक दो दिन मैं रख दूंगा उसके बाद सही हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी आज भी मैंने चेक किया तो गाइस वो प्रॉब्लम हो रहा है। अभी नहीं पता पानी से हो रहा है या फिर किस वजह से हो रहा है। कैमरा तो गाइस वाटरप्रूफ है, लेकिन ये सब दिक्कत तो आना नहीं चाहिए। फिर भी गाइस अगर आप गोप्रो यूज़ करते हो तो थोड़ा पानी में ध्यान से ही लेना। मैं तो गाइस सोचा था पूरा वाटरप्रूफ है, जैसे तैसे पानी के अंदर घुसाया। मुझे लगता है गाइस मैंने जब ब्लॉग एंड किया था ना, तब मैंने कैमरा को ना सुखा के नहीं रखा था, पानी से उठा के डायरेक्ट बैग में रख दिया था। इसी वजह से शायद से कुछ हुआ है कि नहीं, I don't know. फिर भी आप लोग ध्यान रखना, अगर आप लोग गोप्रो यूज़ करते हो तो ज़्यादा पानी में मत डालना, ठीक है भाई लोग। जैसा कि मैं बोल रहा था, देखो गाइस बारिश आ गया है, कैमरे पे शायद से गिर रहा होगा, खतरनाक वाला बारिश आ गया है। तो फुल पावर गाइस यहाँ पे रुकेंगे अपने काली को पार करके, और रेवा है पीछे।
तो भाई रेवा आके पहुंच चुकी है, वही बहुत ज़्यादा बारिश गिर रहा है, वहाँ पे चलते हैं, वहाँ पर ही चलते हैं।
फटाफट चलो। गाइस सीन चेक करो, पूरा भीग चुका है अपना काली। चलो फटाफट चलते हैं। अरे बाप रे, बारिश का कुछ पता ही नहीं चल रहा है। वहाँ पे पूरा दिन साफ है, दिन क्लियर है, लेकिन बारिश देखो अभी आ गया अचानक से।
सो भाई यहाँ पे क्या सीन हुआ, बारिश के चक्कर में हम लोग जहाँ पर खड़े हुए थे बाजू में एक लड़की खड़ी हुई थी।
और
रेवा ने मुझे चैलेंज दिया कि जाओ बाजू में जो लड़की खड़ी हुई है उसके साथ जाके बात करो। तो भाई उसके बाद क्या था, आपके भाई ने जो है ना चैलेंज एक्सेप्ट किया, लेकिन तुम्हारे भाई का किस्मत हो गया थोड़ा खराब और गोप्रो ने कैप्चर ही नहीं किया, नहीं पता। तो अभी मैं वॉइस ओवर दे रहा हूँ और जितना भी फुटेज वगैरह अभी आप लोग देख पा रहे हो वो रेवा का है।
क्या हुआ?
बोल रही है अपने काम से काम रखो। तो भाई लड़की ने तो बात नहीं किया, लेकिन जब मैं बात करने के लिए गया था ना तभी मैंने देखा था लड़की ना रो रही थी। तो भाई मैंने रेवा से आके फटाफट से बोला कि लड़की ना रो रही है तो तुम जाके बात करो क्योंकि तुम एक लड़की हो। तो अभी जो आएगा सीन है वो भाई कैमरे में कैप्चर हुआ है, वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ।
हाय बहन, हाय।
क्या हुआ?
क्या हुआ, आप इधर में रुका हुआ है?
तो लड़का है फिर तुम आ रही हो, क्या हुआ? तुमने कम से कम रखो।
अरे बोल दो क्या हुआ।
नहीं कुछ नहीं
रेवा छो, छोड़ दो, छोड़ दो, मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो यहाँ पे अगर चिल्ला हल्ला हो जाएगा ना हम लोग का बैंड बज जाएगा।
अरे क्या हुआ
मैं तो,
क्या मैं तो हूँ आपका साथ, क्या हुआ इसलिए?
अरे बोलना नहीं चाहती है ना। अच्छा पूछ लो एक बार जाके, एक बार।
सुनो,
गाइस मुझे यहाँ पे डर लग रहा है क्योंकि लड़की,
कुछ नहीं होगा बिकॉज मैं भी एक लड़की हूँ, आपका बहन जैसा है, बोल सकते हो।
ऐसे ही आया है।
अकेले अकेले तो आप तो रो रही हो।
तो भाई सॉरी, यहाँ पे वॉइस वगैरह अच्छे से आ नहीं रहा है और मैं लड़की के सामने इतना जाना नहीं चाहता हूँ क्योंकि अगर लड़की अनकंफर्टेबल होकर चिल्ला दी ना तो हम लोग मतलब बेफालतू में लफड़े में फंस जाएंगे।
क्या हुआ क्या?
उसका रिजल्ट सेकंड डिप गया, उसका मतलब कुछ ड्रीम था कॉलेज के लिए, इसलिए।
अच्छा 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 अच्छा।
डिमोटिवेट मत हो यार, कुछ नहीं होता है, और अच्छे से पढ़ाई करो, फिर अच्छा रिजल्ट करना सेकंड सेकंड ईयर में।
घर पे मम्मी पापा का सबका मूड खराब है।
अरे सेकंड टिप तो मिला ना, सेकंड टिप, सेकंड टिप तो मिला ना।
हाँ सेकंड
ड्रीम था ना मैं इस कॉलेज में जाऊंगा इसलिए।
यहाँ पे इतना टाइम से खड़ी हुई है वो, मैं मैंने तो देखा ही नहीं है, इसने देखा। और यहाँ पे आके अ-, अ-, किसी के साथ आए हो क्या?
नहीं।
अकेले?
अकेले अकेले आया
<laughs> घर पे टेंशन नहीं कर रहे होंगे?
घर के नहीं बोल, घर पे नहीं बोला।
घर, घर पे भी नहीं बोला?
क्यों ऐसा?
मोबाइल वगैरह आया तो फ़ोन कर दो घर पे, नहीं तो टेंशन।
घर पे छोड़ के आया हूँ।
वाह, यहाँ पे अकेले अकेले आके रो रही है। अच्छा सेकंड टिप मिला ना, तो कॉलेज में तो मिल गया ना, फेल तो नहीं हुई, तो इतना फिक्र की क्या बात है?
नहीं। फिर भी मम्मी ने तो, मम्मी को बोला था एक अच्छा कॉलेज में जाऊंगा।
हाँ तो क्या हो गया, तुम अभी जिस कॉलेज में जाओगे वो कॉलेज अच्छा नहीं है, वहाँ पे स्टूडेंट वगैरह नहीं पढ़ते?
पढ़ता है फिर भी।
मेरे सब दोस्त
दोस्त दोस्त कुछ नहीं होता, <laughs> दोस्त को छोड़ दो।
छोड़ो।
जब तुम एग्ज़ाम दोगे ना खुद खुद को ही देना पड़ेगा, दोस्त नहीं देगा ना। तो इतना सोचो मत। और यहाँ पे आके इतना सुनसान जगह पे देखो तो एक बार कितना लोग है यहाँ पे।
हाँ और गड्ढा है यहाँ पे।
और यहाँ पे खड़ी, एक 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 सेकंड, तुम क्या सोचने सोच क्या रही थी यहाँ पे खड़े होके? आजकल का जनरेशन रेवा पागल है। देखो एक बार कहाँ पर आके खड़ी हुई थी।
वही तो बात है।
डिमोटिवेट कभी मत होना, अभी भी पूरा लाइफ पड़ा हुआ है, मतलब HSLC दे रही हो अभी।
अभी एज फिफ्टीन है क्या आपका? हाँ। तो वही बात।
सोच रहे हो एज फिफ्टीन एज में फिर से शायद रो रो रही है। हम जो इतना समझा रहे कुछ समझ रही हो ना, डिमोटिवेट मत हो। और घर पे नंबर मम्मी पापा का है, अगर मेरे मोबाइल से फ़ोन कर दो कि मम्मी मैं यहाँ पे हूँ, मैं आ रही हूँ आधे घंटे में। यहाँ पे कब से खड़ी हुई हो तुम?
होगा तीन चार घंटा।
तीन चार घंटा से यहाँ पे। घर कहाँ पर है वैसे?
अरे शांतिपुर में।
शांतिपुर में घर है। और वहाँ से कैसे पैदल, क्योंकि कोई तो नहीं है तुम्हारे साथ।
वही तो।
थोड़ा डिमोटिवेट होना बंद करो और थोड़ा मोटिवेट हो जाओ। लाइफ में ऐसे हर्डल्स ना बहुत सारे आएंगे। हम लोग ना वीडियो बनाते हैं, ठीक है, तुमने शायद से नोटिस नहीं किया होगा। मम्मी पापा अगर सैड होते हैं ना तो वीडियो दिखा देना। तो अंकल जी और आंटी जी अगर आप लोग देख रहे हो, बता दे बता दे रहे हो, हम लोग मतलब हम लोग तो एक्सपीरियंस करके आए ना वो चीज़ कि लाइफ में और भी बहुत सारा चीज़ है, ठीक है। यहाँ पर ही जर्नी ख़त्म नहीं हुआ है, HSLC पे ही जर्नी ख़त्म नहीं होता, एच एस आता है, उसके बाद डिग्री वगैरह बहुत कुछ होता है लाइफ में।
और लाइफ में
यहाँ पे अगर ये सैड हो गई ना तो आगे जाके क्या होगा।
वही तो।
चलो कोई बात नहीं, अभी अभी क्या करना है बताओ, यहाँ से जाना है या फिर यहाँ पर ही रहना है, बता दो।
जाऊंगा घर पे।
कैसे? पैदल?
हाँ पैसा दे।
पैदल। चलो कोई बात नहीं, हम लोगों में से कोई छोड़ के आएगा, ठीक है, घर पे। और यहाँ पे नेक्स्ट टाइम से नहीं आना है, आ, आना है तो फैमिली के साथ आओ या फिर फ्रेंड्स वगैरह के साथ आओ, अकेले कभी मत आना है। और इस टाइप की जगह पे तो एकदम ही नहीं जाना है।
वही बात है। और
गाइस गड्ढा देखो यहाँ पे, यहाँ पे खड़ी हुई थी, क्या सोच रही थी नहीं जानता हूँ। जो भी हो हम लोगों में से कोई जाके घर पे छोड़ के आएगा, ठीक है। और रोना वोना बंद करो। अगर तुम मेरे साथ नहीं होती ना, ये तो मुझे भगा दिया था।
और ऐसा मत करो किसी का साथ, ऐसा रूड बिहेवियर मत करो।
नहीं मेरा मूड खराब था ना इसलिए कुछ भी अच्छा
नहीं आ, सही है, मूड ख़राब है तो ऐसा मैं मैं तो इसको पहचानता भी नहीं हूँ ना, और ये भी मुझे पहचानती नहीं है। सही है, लेकिन जो भी हो, जो भी किया एकदम सही नहीं किया। थोड़ा ध्यान रखो खुद का, लाइफ में बहुत सारे अपॉर्चुनिटी वगैरह आएंगे, उसको ग्रैब करने की कोशिश करो। ये सब चीज़ बहुत बुरा बात है, ठीक है। घर में भी समझाओ, चाहिए तो हम लोग का वीडियो दिखा दो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ से चलो एक काम करते हैं, थोड़ा इसको कंफर्टेबल करते हैं, कैमरा वैमरा ऑफ कर देते रेवा। हाँ ऑफ करके बात बात करके घर पे पहुंचा देते हैं।
करके थोड़ा बात।
सो भाई फुल पावर यहाँ से निकलते हैं क्योंकि वेदर चेक कर रहे हो, काफ़ी अच्छा वेदर हो चुका है, अभी बारिश भी ख़त्म हो चुका है। सो गाइस दिया को लेके जा रही है, ऑन कैमरा पे तो नाम नहीं पूछा लेकिन बाद में हम लोगों ने नाम पूछ लिया था, दिया इसका नाम है। सो इसको लेके जा रही है रेवा, तो घर पे छोड़ेंगे फुल पावर। और आज तो गाइस इतना बात वगैरह नहीं हुआ क्योंकि बारिश भी आ गया था एंड मोमेंट पे, और ये तो गाइस एक सीन हो गया था। तो जो भी हो फुल पावर यहाँ पे गाइस एंड करते हैं आज के व्लॉग को। और बाकी जितना भी मॉडिफिकेशन का जो भी सीन है वो मैं आप लोगों को बाद में मतलब नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों को बता दूंगा, क्योंकि गाइस ऑलरेडी व्लॉग ना काफ़ी ज़्यादा लंबा हो चुका है। तो यहाँ पे व्लॉग को एंड करते हैं। अगर आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगे तो व्लॉग को like comment and share subscribe कर देना। सब कुछ देख रहे हो गाइस, इस टाइप का अगर कोई भी स्टूडेंट हो ना तो भाई डिमोटिवेट कभी भी मत होना आप लोग, क्योंकि लाइफ में ना बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आती है, ये कुछ भी नहीं है। तो एंड करते हैं इसी मैसेज के साथ, तो मिलते हैं बहुत ही जल्द, तब तक के लिए खुश रहो, मस्त रहो, आबाद रहो और खुशियाँ बांटते रहो डियर्स। Bye bye.